हमारे पास है कि in figure area of the triangle D R C equals to area of triangle D P C. तो अगर आप यहाँ डायग्राम में देखें तो डी आर सी ये वाली ट्राइंगल है जो ये मैंने शेड की है, और डी पी सी ये दूसरी ट्राइंगल है, ये वाली ट्राइंगल, और इन दोनों का एरिया, दोनों ट्राइंगल का एरिया इक्वल है। तो हमारे पास एक थ्योरम है कि अगर ट्राइंगल्स सेम बेस के ऊपर हो, इसका जो बेस है वो डी सी, अगर आप देखें तो ये डी सी जो है दोनों का बेस है, डी सी के ऊपर ये दोनों ट्राइंगल्स हैं, और उनका एरिया अगर इक्वल हो तो जो ट्राइंगल्स हैं वो सेम लाइन, जो लाइंस आएँगी जिनके बीच में ट्राइंगल होगी, दोनों लाइंस पैरेलल हो जाएगी, मींस डी सी पैरेलल हो जाएगी आर पी के। तो इसका मतलब क्या हुआ कि DCPR एक ट्रेपीजियम बन जाएगी, क्योंकि इसमें अपोजिट साइड जो है वो पैरेलल हो जाएगी। तो हमारे पास ये प्रूव करना था कि show that both the quadrilateral, कौन सी क्वाड्रिलेटरल, ABCD और DCPR आर ट्रेपीजियम, तो ये ट्रेपीजियम बन गई, DCPR trapezium बन गई हमारी कंडीशन की वजह से कि ट्राइंगल्स हैं ऑन सेम बेस और एरिया इक्वल है, तो they lie between same parallel. तो पैरेलल का मतलब क्या हो गया कि डीसी और आरपी पैरेलल हो गए, तो D C R, DCPR trapezium बन गया। सेकंड कंडीशन हम देखते हैं, एरिया BDP, BDP कहाँ पे है, BDP ये जो पूरा है, इसको मैं इस तरह से कर देता हूँ, ये जो पूरा एरिया है ये, ये हो गया BDP, और area A R C, A R C यहाँ पे होगा। ये देखिए आप, आप पूरा देखें तो ये ARC बनेगा, इसको मिला के ARC, ये जो ट्राइंगल है इन दोनों का एरिया आपस में इक्वल है। तो अगर आप देखें तो इसमें कॉमन आ रहा है कि जो हमें ये इक्वल दिया था ये दोनों में से हम सब्ट्रैक्ट कर देंगे, इस एरिया में से इस एरिया को अगर हम सब्ट्रैक्ट कर देते हैं तो हमारे पास ये बनेगा area BDP, BDP में से अगर हम area D, DPC minus कर देते हैं, एरिया DPC, तो यहाँ से हमारे पास जो बचेगा वो बचेगा BDC, एरिया BDC। और इसी तरह से एरिया ARC में से अगर हम एरिया D, DRC सेपरेट कर दें तो हमारे पास आ जाएगा एरिया ADC, तो ये बन जाएगा एरिया A D C. Means अगर आप इस ट्राइंगल इस यहाँ पे देखें क्वाड्रिलेटरल में ए बी सी डी में हमारे पास आ गया यहाँ से कि B D C, B D C हमारे पास है ये बी डी सी, ये वाला जो बना ये, और ए डी सी हमारे पास बन गया ये वाला, ये वाला एरिया। और ये किसके बीच में आ रहा है, ये दो ट्राइंगल्स हैं। और अगर हम सब्ट्रैक्ट कर देते हैं एरिया तो यहाँ पे कंडीशन देखें कि हमें गिवन है कि एरिया बी पी डी, यहाँ से जो कंडीशन थी हमारे पास कि B D P equals to area A C R, तो यहाँ से दोनों इक्वल थे और दोनों में से हमने इक्वल सब्ट्रैक्ट कर दिया तो हमारे पास कंडीशन आ गई कि area B D C equals to area A D C, ये दोनों एरिया जो हैं वो इक्वल हो जाएंगे, area B D C equals to area A D C. तो और ये दोनों triangle same base D C के ऊपर है, तो फिर वही कंडीशन आ गई कि triangle on the same base having the equal area lie between same parallel. Same parallel का मतलब क्या हो गया, ए बी और डी सी पैरेलल हो जाएंगी, A B parallel to D C, और A B parallel to D C हो गई तो ए बी सी डी क्या बन जाएगी, ए बी सी डी भी एक ट्रेपीजियम बन जाएगी, वो भी एक ट्रेपीजियम होगी। तो ये इसका सोल्यूशन था। Thank you.